मेरे प्यारे देश्वासियों आज का ये बजेट इंट्रिम बजेट तो है ही लेकिन ये बजेट इंक्लूजीव और इनोवेटिव बजेट है इस बजेट में continuity का confidence है ये बजेट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा गरीब महिला और किसान सभी को एमपावर करेगा निर्मला जी का ये बजेट देश के भविश के निर्मार का बजेट है इस बजेट में 2047 के विक्सीद भारत की नीव को मजबूत करने की गारंटी है मैं निर्मला जी और उनकी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं साथियों इस बजेट में युवा भारत की युवा आकांग्षाओं का भारत की यंग एस्पिरेशन्स का प्रतिमिम्भ है बजेट में दो महत्वपूर्ण नीने ले गए हैं रिसर्च और इनोवेशन पर एक लाग करोड रुप्य का फंड बनाने की गोशना की गई है बजेट में स्टार्ट अफ को मिलने वाली टेक्स शुट के विस्तार का भी एलान किया गया है साथियों इस बजेट में फिस्कल डेफिसिट को नियंत्रण में रखते हुए केपिटल एक्सपेंडिचर को ग्यारा लाख ग्यारा हजार एक सो ग्यारा करोड रुप्य की एतिहासिक उंचाई दी गई है अर्थ सास्त्रियों की भाषा में कहें तो एक प्रकार से स्वीट स्पॉट है इससे भारत में 21 सदी के आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्टर के निर्मार के साथ ही युवणों के लिए अंगिनित रोजकार के नए अवसर तयार होंगे बजेट में बंदे भारत स्टेंडर की 40,000 आधुनिक बोगियात बनाकर उन्हें सामान्य यात्री ट्रेनों में लगाने का एलान किया गया है इसे देश के अलग-अलग रेल रूट पर करोड़ों यात्रियों में आराम दायक यात्रा का अनुभव बढ़ेगा साथियों हम एक बड़ा लक्ष ताय करते हैं उसे प्राप्त करते हैं और फिर उसे भी बड़ा लक्ष अपने लिए ताय करते हैं गरीबों के लिए हमने गाओं और शहरों में चार करोड चे अधिक घर बनाए अब हमने दो करोड और नए घर बनाने का लक्ष रखा है हमने दो करोड महिलाओं को लगपती दीदी बनाने का लक्ष रखा था अब इस लक्ष को बढ़ा कर तीन करोड लगपती दीदी बनाने का कर दिया गया है आईशमान भारत योजना ने गरीबों की बहुत मदद की है अब आंगनवाडी और आशा वरकर उन सब को इस योजना का लाब मिलेगा साथियों इस बजेट में गरीब और मद्दमबर को एमपावर कर दे उनके लिए आएके नए आउसर बनाने पर भी बहुत जोर दिया गया है रूप्टॉप सोलर अभ्यान में एक करोर परिवारों को सोलर रूप्टॉप के माद्दम से मुप्त बिजली प्राप्त होगी इतना ही नहीं सरकार को अतिरिक्त बिजली बेज कर लोगों को पंद्रा से बीस हजार प्रतिवर्श की आए भी होगी और हर परिवार को होगी साथियों आज जीस इंकम टैक्स रेविशन स्कीम की गोशना की गई है उससे मद्द्वर के करीब एक करोर लोगों को बड़ी राहत मिलेगी पिछली सरकारों ने सामान्य मानवी के सिर पर दसकों से ये बहुत बड़ी तलवार लटका कर रखी थी आज इस बजेट में किसानों के लिए भी बहुत महत्प्वां और बड़े निर्णे लिए गए नेनो डिये पी का उप्योग हो पश्वों के लिए नई योजना हो पी एम मत्स संपदा योजना का विस्तार हो और आत्म निर्भर ओयल सीड़ भ्यान हो इससे किसानों की आए बड़ोगी और खर्च कम होगा मैं एक बार फिर सभी देश वास्यों को इस अइतिहासिक बजेट के लिए शुब कामनाय देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद सब्सक्राइव